Hello friends, welcome to my channel Make Law Easy. Friends, today we are going to discuss another topic of tort that is uh, related to tort relating to person. तो मैंने आपको बताया था Tort relating to person जो है इसमें हम कुछ टॉपिक्स पढ़ेंगे जैसे assault, battery, false imprisonment, abuses, legal proceedings and malicious prosecution. तो इसमें से हम Assault का मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ। अब मैं जो दूसरा वीडियो बना रही हूँ मैं बना रही हूँ Battery से रिलेटेड। तो चलिए इस टॉपिक को कंप्लीट करते हैं। According to Salmond, battery is the application of force to the person of another by another person without any lawful justification. तो सैलमंड ने क्या कहा था कि जो Battery होता है वो बेसिकली होता क्या है कि जब एक पर्सन दूसरे पर्सन की बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई करता है बिना किसी लॉफुल या लीगल जस्टिफिकेशन के। It is an accomplished assault. The attempt to strike with a stick is an assault, but to strike actually is a battery. It is an accomplished Assault का मतलब क्या है कि बेसिकली जब आपका जो आपका Assault होता है, Assault में क्या होता है कि एक पर्सन दूसरे पर्सन की बॉडी पे फोर्स अप्लाई करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से जो प्लेंटिफ है, मतलब जिसकी बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई करना चाह रहे हैं, प्लेंटिफ के दिमाग में ये इमेज क्रिएट हो जाती है कि वो फोर्स अप्लाई करने वाला है, बट एक्चुअली में उसमें क्या होता है कि जो प्लेंटिफ है उसकी बॉडी से उस फोर्स का कांटेक्ट नहीं होता है। तो इसको हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं, जैसे कि the attempt to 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 strike with a stick is an assault. मतलब अगर मान लीजिए कि कोई पर्सन दूसरे पर्सन को डंडी से मारने की कोशिश करता है, जैसे डंडी दिखा रहा है उसको, तो वो एक Assault होगा। पर अगर मान लीजिए एक्चुअली में वो उसके ऊपर डंडी से हिट कर देता है या उसको डंडी से मार देता है, तो वो आपका Battery कहलाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो उसने फोर्स अप्लाई करी वो आपका दूसरे पर्सन की बॉडी पे उसके उसका कांटेक्ट हुआ। Amount of force does not matter matter even the slightest amount of force is actionable. तो इसमें ना ये नहीं होता है कि जो अमाउंट ऑफ फोर्स है वो कितनी है, कि कम है या ज़्यादा है। अगर मान लीजिए थोड़ा मतलब थोड़ी फोर्स भी अप्लाई की गई है तो वो भी एक्शनेबल होगी, मतलब उसके अगेंस्ट भी प्लेंटिफ जो है वो आपका कंप्लेन कर सकता है। Battery is always without the consent और without any legal justification of the person harmed. If there is consent it will not amount to battery. जिसका मतलब क्या है कि जो Battery होती है इसमें ये जो होती है हमेशा जो पर्सन, जिस पर्सन को नुकसान हो रहा है, जिसे हम प्लेंटिफ कह रहे हैं, जिसकी बॉडी में हार्म हो रहा है, उस पर्सन की कंसर्न के बिना होती है और बिना किसी लीगल जस्टिफिकेशन के होती है। इसका मतलब इसका कोई लीगल कॉज नहीं होता है। तो अगर मान लीजिए कि जो पर्सन है जिसकी बॉडी में, जिसकी बॉडी को नुकसान हो रहा है या जिसकी बॉडी में फोर्स अप्लाई की जा रही है, अगर उसकी कंसर्न होती है तो वो आपका वो आपका Battery का केस नहीं होगा। Battery need not to be accompanied by body harm, bodily harm. तो ज़रूरी नहीं है कि जो Battery होती है उसमें बॉडीली हार्म ही हो। There is no battery unless there is an act by the defendant. इसका मतलब यह है कि मान लीजिए जब तक कि डिफेंडेंट की तरफ से कोई एक्ट नहीं होगा तब तक Battery कंस्टिट्यूट नहीं होगी। साथ ही साथ में अगर फोर्स जो है जो कि अप्लाई की जा रही है दूसरे पर्सन के ऊपर, अगर वो फोर्स दूसरे पर्सन की बॉडी के कांटेक्ट में नहीं आती है तो भी Battery कंस्टिट्यूट नहीं होगी। Essentials of battery. The plaintiff has to prove the following things to bring an action for battery. Plaintiff जो है उसको कुछ चीज़ें प्रूव करनी पड़ेगी अगर उसे Battery के अगेंस्ट केस फाइल करना, मतलब जिस पर्सन ने उसकी बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई किया है उसके अगेंस्ट उसे केस अगर फाइल करना है तो प्लेंटिफ को कुछ चीज़ें प्रूव करनी होंगी। तो वो चीज़ें क्या है? सबसे पहले यूज़ ऑफ फोर्स, दूसरा है फोर्स मस्ट बी इंटेंशनल, और तीसरा है आपका force must be use without any lawful justification. तो ये जो तीनों कॉज हैं, ये जो तीनों एसेंशियल्स हैं, ये ज़रूरी हैं Battery कंस्टिट्यूट के लिए। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले फोर्स का इस्तेमाल होना चाहिए, दूसरा जो फोर्स इस्तेमाल हुई है वो इंटेंशनल होनी चाहिए, मतलब किसी इंटेंशन के साथ में की गई हो, गलती से ना हो। तीसरी क्या है कि ये बिना किन्हीं किसी लॉफुल जस्टिफिकेशन के हो, मतलब इसका कोई लीगल कॉज नहीं होना चाहिए। मान लीजिए कि कोई एक पर्सन है, वो दूसरे पर्सन जो है उसके ऊपर Battery अप्लाई कर रहा है, है ना, मतलब उसके ऊपर उसको हिट कर रहा है या उसको कोई उसको बॉडीली हार्म पहुंचा रहा है, पर उसके पीछे कोई लीगल कॉज है या कोई लॉफुल जस्टिफिकेशन है उसका, तो वो आपका Battery की कंडीशन नहीं होगी। अब बात करते हैं हम यही तीनों टॉपिक को थोड़ा सा डिटेल में हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यूज़ ऑफ फोर्स की अगर हम बात करें तो the first element which the plaintiff has to prove to bring an action for battery is the use of force to a person by another. Example, slapping, intentional pushing. तो सबसे पहले, सबसे पहला एलिमेंट जो कि प्लेंटिफ को प्रूफ करना होगा एक्शन लेने के लिए Battery के अगेंस्ट, वो क्या होगा कि दूसरे पर्सन, किसी दूसरे पर्सन ने उसके ऊपर फोर्स अप्लाई किया। जैसे कि एग्जांपल की मान लीजिए किसी पर्सन ने उसे स्लैप किया है, ठीक है, इंटेंशनल, उसको इंटेंशनली पुशिंग, मतलब उसको इंटेंशनल किसी इंटेंशन की की वजह से उसने उसको पुश धक्का दिया, ठीक है। तो इसको एक एग्जांपल से हम इसे नोट कर सकते हैं, जैसे accidental contact with body of a person does not amount to battery. ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि मान लीजिए कि अगर गलती से किसी से धक्का लग जाता है या गलती से किसी एक पर्सन की बॉडी दूसरे पर्सन की बॉडी के कांटेक्ट में आती है तो वो आपका Battery नहीं होगा ना। दूसरा जो एलिमेंट है जो कि प्लेंटिफ को प्रूव करना होगा वो होगा force must be intentional. The second element which should be proved by the plaintiff is that the force used upon him by the defendant was intentional and not due to any kind of accident and also without any lawful justification. तो सेकेंड जो एलिमेंट जो प्लेंटिफ को प्रूव करना होगा वो ये करना होगा कि जो डिफेंडेंट ने उसके ऊपर फोर्स अप्लाई की है वो इंटेंशनल थी, मतलब उसकी कुछ इंटेंशन थी, किसी कुछ उसके इरादे थे जिसकी वजह से उसने वो फोर्स अप्लाई किया है। इसके, इसको चलिए कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं इसके। Jostling one another in a crowd is not actionable as battery as battery if it is not done deliberately. आपने देखा होगा कि भीड़ भाड़ होती है, भीड़ भाड़ में क्या होता है, एक दूसरे को धक्का मुक्की लगती है, तो वो उस केस में ये जो Battery है वो आपका एक्शनेबल नहीं होगी। अगर एक्शनेबल तभी होगी जब ये कहीं से प्रूफ हो जाए कि ये जो धक्का मुक्की हो रही है वो जानबूझकर की जा रही है। An unintentional touching which is an outcome of mere accident does not amount to battery. मान लीजिए एक्सीडेंटल टचिंग, मतलब कोई अगर मान लीजिए कि कोई पर्सन दूसरे पर्सन को गलती से टच कर देता है और उसकी कोई इंटेंशन नहीं है उसे टच करने की, तो वो भी आपका Battery का केस नहीं बनता है। A frightened horse runs away with the defendant and collides with the plaintiff does not amount to battery. तो मान लीजिए जैसे एक पर्सन है, डिफेंडेंट जिसे हम कह रहे हैं, वो किसी घोड़े के ऊपर बैठा है और घोड़ा बिदक जाता है, मतलब जैसे घोड़ा जो होता है डर जाता है और डर के मारे वो इधर उधर भागने लगता है, जिसकी वजह से वो प्लेंटिफ से टकरा जाता है, मतलब किसी दूसरे पर्सन से टकरा जाता है और उस पर्सन को नुकसान हो जाता है। तो ये भी आपका Battery में नहीं होगा क्योंकि ये आपका एक्सीडेंटल एक्ट था। The least touching in ages in ages is battery, but if two or more people meet in a narrow passage and touches one another gently without any intent to harm, it is not battery. तो सपोज कीजिए कि एक नैरो पाथ है, उसमें से कई सारे लोग जा रहे हैं, पास कर रहे हैं और एक दूसरे को गलत मतलब एक दूसरे को टच कर रहे हैं, बट जेंटली टच कर रहे हैं बिना किसी इंटेंशन के, हार्म करने की इंटेंशन के, तो वो भी आपका Battery में नहीं आएगा। Now third element is without lawful justification. तो कंसर्न एक्सप्रेस और implied is a lawful justification. मान लीजिए कि कोई पर्सन जो है जिसके ऊपर फोर्स अप्लाई की जा रही है, वो फोर्स उसकी इच्छा के साथ हो रही है, मतलब उसकी कंसर्न से, उसकी मर्जी से हो रही है, चाहे ये कंसर्न एक्सप्रेस फॉर्म में हो फिर या इम्प्लाइड फॉर्म में हो, एक्सप्रेस फॉर्म में हो या इम्प्लाइड फॉर्म में हो, ठीक है ना, तो वो आपका लॉफुल जस्टिफिकेशन माना जाएगा। एग्जाम्पल है a friendly push और shaking hand is not, is not a battery. तो आपने देखा होगा कई बार फ्रेंड्स मिलते हैं आपस में तो एक दूसरे को धक्का देते हैं या पुश करेंगे, खींचेंगे, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो Battery में नहीं आएगी। Certain acts done under authority और statute do not amount to battery. तो कुछ ऐसे एक्ट्स भी होते हैं जो कि आपका किसी अथॉरिटी के अंडर किए जाते हैं या जिन्हें बोलते हैं, बोलते हैं लॉ जो है वो इलीगल नहीं मानता है या गलत नहीं मानता है, तो वो भी आपका Battery में नहीं आएगा। तो इसके एग्जाम्पल्स हैं जैसे like parents chastising his child, a policeman laying hands laying hand to arrest a thief under a warrant and judicial acts etcetera. तो ये जो सारे हैं, जैसे कि आपका पेरेंट्स हैं, ठीक है ना, पेरेंट्स अगर मान लीजिए बच्चे को किसी चीज़ पर डांटते हैं या मारते हैं, ठीक है, तो वो आपका Battery में नहीं आएगा ना। Battery, अब एक चीज़ आप नोट कर लीजिए इसमें कि battery like all suits in trespass is actionable per se, that is without proof of dam proof of damage. तो ये इसका एक्शनेबल, जो Battery का जो केस होता है वो एक्शनेबल पर सी होता है। इसका मतलब इसके लिए मतलब ये प्रूफ नहीं देना पड़ता है कि कुछ डैमेज हुआ है, ज़रूरी नहीं है। मान लीजिए कि किसी पर्सन को डैमेज हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये Battery का कॉन्सेप्ट हमारा ख़त्म हो गया है। अभी जो नेक्स्ट वीडियो उसमें मैं आपको Assault और Battery जो है उसमें थोड़ा सा डिफरेंसेस बता दूंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay then, good bye.